नमस्कार मित्रों, बुंदेलखंड विश्वविद्यालय Jhansi का हमेशा से ये प्रयास रहा है कि विश्वविद्यालय परिसर में जो भी अतिथि विद्वान, अतिथि शिक्षक, सामाजिक कार्यकर्ता विश्वविद्यालय परिसर में आते हैं तो हम उनको आप सभी से उनके अनुभवों से लाभान्वित करने के लिए आपसे रूबरू कराने की कोशिश करते हैं। इसी श्रृंखला में BU Samvad के अंतर्गत आज हमारे बीच अतिथि वक्ता के रूप में नई पीढ़ी के युवा समाज कार्य विज्ञानी, देश के एकमात्र पुनर्वास विश्वविद्यालय डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय लखनऊ के समाज कार्य विभाग में वरिष्ठ सहायक आचार्य के पद पर कार्यरत, जिनका दो दशक से भी अधिक अनुभव विकासात्मक गतिविधियों में, शैक्षिक संगठनों के साथ सामाजिक कल्याण के लिए रहा है। साथ ही समाज कार्य शिक्षण की वर्ष 2011 से अब तक की यात्रा में आपने अनेकों कीर्तिमान स्थापित किए हैं। ऐसी नई पीढ़ी की शख्सियत Dr. Rupesh Kumar Singh ji हमारे बीच में आप सभी से संवाद करने के लिए उपस्थित हैं। मैं उनका हार्दिक स्वागत करता हूं।
Thank you, thank you doctor Naeem.
Doctor Rupesh Kumar Singh ji ने लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ के समाज कार्य विभाग से वर्ष 1999 में एमएसडब्ल्यू की उपाधि प्राप्त की। तत्पश्चात आप देश के जाने माने सामाजिक शोध के संस्थान doctor B R Ambedkar institute of social sciences Mhow, Madhya Pradesh में आप शोध के लिए गए। वहां आपने मध्य प्रदेश के जाने माने समाज विज्ञानी, शोध और अन्वेषण के सुविख्यात नाम professor R G Singh sir के शोध निर्देशन में आपने थारू जनजाति से संबंधित शोध कार्य किया। आपकी इस अमूल्य योगदान के लिए तमाम शिक्षण संस्थाओं के द्वारा आपको सराहा गया। अब तक के शिक्षण कार्य में आपने पांच पुस्तकों का लेखन किया है, बीस शोध पत्रों का प्रकाशन देश के विभिन्न अंचलों से प्रकाशित होने वाले जर्नल्स में किया गया है। डेढ़ दर्जन से अधिक आपके शोध आलेख विभिन्न पुस्तकों में संपादित अध्याय के तौर पर प्रकाशित हुए हैं। आपके अधीन पचास से भी अधिक परास्नातक, एमफिल और पीएचडी के शोध संपादित हो चुके हैं। आइए अब हम Dr. Rupesh Kumar Singh ji से ही उनकी इस यात्रा के विषय में सुनते हैं।
डॉक्टर नईम, आपने बहुत प्रारंभिक चीज़ों से मेरी बात शुरू की है। मेरा जन्म उत्तर प्रदेश के बहराइच जनपद के एक छोटे से गांव सुरजीपुरवा में हुआ। मेरे पिता श्री कुलदीप सिंह जी थे, वो वहीं इंटर कॉलेज में अध्यापक थे और हम तीन भाइयों की जो शिक्षा दीक्षा है वहीं स्थानीय सरकारी प्राथमिक स्कूल में हमारी शिक्षा दीक्षा हुई। उसके बाद माध्यमिक स्तर की शिक्षा दीक्षा भी स्थानीय इंटर कॉलेज में हुआ है। तत्पश्चात लखनऊ विश्वविद्यालय से बीए समाज कार्य और एमएसडब्ल्यू की डिग्री हमने 99 में ली। उसके बाद मैंने एक प्रवेश परीक्षा के माध्यम से जो आईसीएसएसआर के द्वारा आयोजित की गई थी, उसके माध्यम से मैं मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में महू में doctor B R Ambedkar National Institute of Social Sciences में एमफिल में हमने प्रवेश लिया। और उसके पीछे मेरा एक ये मानना था कि मुझे जो शोध कार्य अपना करना है वो मुझे किसी आईसीएसएसआर इंस्टीट्यूट से करना है, क्योंकि वहाँ पर दो चीज़ें आपको बहुत अच्छी मिलती हैं। एक तो वहाँ का प्राथमिक उद्देश्य शोध होता है, दूसरा आपकी आर्थिक निर्भरता के लिए ऐसे संस्थानों में आपको शोध अध्येतावृत्ति भी मिलती है। तो मुझे एमफिल से लेकर के पीएचडी तक मुझे वहाँ पर फेलोशिप प्राप्त हुई और मैंने अपनी एमफिल और पीएचडी की degree doctor B R Ambedkar National Institute of Social Sciences, जो पूर्व में देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर से संबद्ध था, बट वर्तमान में वो भारत सरकार का एक ऐसा विश्वविद्यालय है जो समाज विज्ञान के क्षेत्र में एक इकलौता विश्वविद्यालय है।
वहाँ से अपनी शिक्षा कंप्लीट करने के बाद मैंने 2005 में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय फैज़ाबाद में प्रवक्ता के रूप में कार्यभार ग्रहण किया और उसके बाद तत्पश्चात हमने 2011 में डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय, जो कि 2009 में स्थापित हुआ था और 2011 में वहाँ पर विभिन्न फैकल्टियों की स्थापना हुई, वहाँ मेरा चयन हो गया और मैंने प्रवक्ता समाज कार्य के पद पर कार्यभार ग्रहण किया। उसके पश्चात चूंकि मेरा विश्वविद्यालय एक ऐसा एशिया का विश्वविद्यालय है जो दिव्यांगजनों के क्षेत्र में कार्य करता है और इंक्लूसिव एजुकेशन, खासकर जो उच्च शिक्षा के क्षेत्र में समावेशी शिक्षा की अवधारणा है, उसके फील्ड में, उसके क्षेत्र में हम लोग काफ़ी तेजी से काम कर रहे हैं और ना केवल बच्चों को शिक्षा प्रदान कर रहे हैं, बट उनके साथ-साथ उनके सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक पुनर्वासन के क्षेत्र में भी हमारा विश्वविद्यालय कार्य कर रहा है। तो ये मेरी एक छोटी सी यात्रा है।
वर्तमान पीढ़ी के जो समाज कार्य शिक्षक हैं उनमें शोध के क्षेत्र में आपका अग्रणी स्थान है। मैं जानना चाहूँगा कि वर्ष निन्यानवे की तुलना में वर्तमान में समाज कार्य शिक्षा की स्थिति उत्तर प्रदेश में क्या है और आने वाले समय में आप समाज कार्य व्यवसाय का या समाज कार्य शिक्षा का क्या भविष्य देखते हैं?
देखिए, जो समाज कार्य की स्थिति, वस्तु स्थिति और वर्तमान स्थिति तथा जो भविष्य की स्थिति है उत्तर प्रदेश में, उसके संदर्भ में मैं कहना चाहूँगा कि 99 में जब मैंने एमएसडब्ल्यू अपना पूर्ण किया था तो उस समय केवल उत्तर प्रदेश में तीन विश्वविद्यालय थे जो समाज कार्य का पाठ्यक्रम संचालित करते थे। एक तो आपका महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी, लखनऊ विश्वविद्यालय लखनऊ और बी आर अंबेडकर विश्वविद्यालय आगरा। तत्पश्चात 1999 में ही आपके स्ववित्त पोषित योजना के तहत बुंदेलखंड विश्वविद्यालय Jhansi और एमजेपी रुहेलखंड यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई। जब हम आज देखते हैं तो लगभग आज उत्तर प्रदेश के सात विश्वविद्यालयों में रेगुलर डिपार्टमेंट के रूप में समाज कार्य की शिक्षा प्रदान की जा रही है तथा स्ववित्त पोषित पाठ्यक्रम के तहत जितने भी विश्वविद्यालय हैं, अधिकांश विश्वविद्यालयों में समाज कार्य की शिक्षा स्नातक स्तर से लेकर के परास्नातक स्तर की प्रदान की जा रही है। साथ ही साथ स्ववित्त पोषित पाठ्यक्रम जहां संचालित हो रहे हैं वहां पर पीएचडी पाठ्यक्रम भी संचालित कर दिए गए हैं। तो एक सबसे बड़ा जो समाज कार्य के विद्यार्थियों के लिए जो चुनौती थी कि परास्नातक करने के बाद उनको उन तीन विश्वविद्यालयों के पश्चात किसी अन्य विश्वविद्यालयों में कोई शोध की संभावनाएं नहीं थी। इस प्रकार से बुंदेलखंड विश्वविद्यालय Jhansi पहला विश्वविद्यालय है जिन्होंने अपने यहाँ स्ववित्त पोषित पाठ्यक्रम के तहत समाज कार्य के विद्यार्थियों को बुंदेलखंड में ही शोध करने के लिए अवसर प्रदान किया। मेरा यह मानना है कि समाज कार्य का दायरा दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। कोई भी ऐसा समाज नहीं है जहां पे समस्याएं ना हो, चाहे वो सामाजिक समस्याएं ना हो या मानवीय समस्याएं ना हो। और जहां समस्याएं हैं वहां पे समाज कार्य की नितांत आवश्यकता है। दिन प्रतिदिन नए नए तरीके की चुनौतियां, नई नई तरीके की संभावनाएं क्षेत्र समाज कार्य में जुड़ते जा रहे हैं। जैसे पहले हम लोग विवाह पे शोध करते थे, विवाह के प्रकार पे शोध करते थे, उनके पैटर्न पे शोध करते थे। आज की डेट में देखेंगे तो हम लिविंग रिलेशंस पे शोध कर सकते हैं। तो लिविंग रिलेशंस में जो बच्चे हो रहे हैं उनके पालन पोषण की बात कैसे की जाए, वो एक बहुत बड़ा शोध का दायरा बनता जा रहा है। उसमें समाज कार्य की क्या भूमिका हो सकती है। और खासकर एक सबसे जो छूटा हुआ क्षेत्र रहा है दिव्यांगता, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन का लगभग 2.25% जो है वो हमारे देश में दिव्यांग निवास करते हैं। और दिव्यांगता का और गरीबी का समाज के कमजोर वर्गों के साथ एक सकारात्मक से संबंध है। तो उस क्षेत्र में अपार संभावनाएं हैं, चाहे वो विजुअली इंपेयर्ड बच्चे हैं, उनमें समाज कार्य की क्या भूमिका हो सकती है, कैसे उनके साथ हस्तक्षेप किया जा सकता है, या जो चलने फिरने में असमर्थ बच्चे हैं उनके साथ क्या भूमिका हो सकती है शोध की, समाज का हस्तक्षेप कैसे किया जा सकता है उनके सशक्तिकरण में, उनके पुनर्वास में। जैसे मैं आपको बताऊं कि एक होटलों की चेन है Lemon Tree. Lemon Tree hotel जो है वो कोशिश करती है कि उनके यहाँ कुछ परसेंटेज, 10% 5% का जो स्टाफ हो वो फिजिकली चैलेंज हो, दिव्यांगजन हो, और उसमें रूम सर्विस से लेकर के कई जगहों पर वो अपने एचआई बच्चों को नियुक्त करते हैं। तो इस तरीके से दिव्यांगजनों के पुनर्वास के फील्ड में, महिलाओं के अधिकार सशक्तिकरण के फील्ड में, और खासकर अगर मैं बात करूं तो बच्चों के लिए, और एक और नया उभरता क्षेत्र है वृद्धजनों का। वृद्धजनों के साथ जो दुर्व्यवहार हो रही है, जो हिंसा हो रही है, जो कभी हमारे यहाँ नहीं होती थी, अब वो नए नए तरीके के रूप हिंसा के निकल के आ रहे हैं, दुर्व्यवहार के निकल के आ रहे हैं। तो एक वृद्ध लोगों पे काम करने का एक नया क्षेत्र निकल करके आ रहा है। साथ ही साथ जो हमारे महिलाएं हैं उनके साथ जो हिंसा अपराध की घटनाएं बढ़ रही हैं उनके उन पे काम करने की जरूरत है। हमारे जो माइनॉरिटीज पीपल हैं, जो अल्पसंख्यक वर्ग के लोग हैं, उन पे हमें काम करने की जरूरत है। तो समाज कार्य आज कन्वेंशनल शोध से अलग एक तरीके से कहें तो आज की डेट में हम जो मिक्स मेथड है, मिश्रित शोध की परंपरा में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, जहां पर गुणात्मक और गणनात्मक शोध को साथ में लेते हुए हम लोग काम कर रहे हैं। तो समाज कार्य की फील्ड में अगर हम शोध की दृष्टि से देखें तो बहुत ही अपार संभावनाएं हैं और खासकर बुंदेलखंड में तो एक से बढ़कर एक समस्याएं निकल करके आई हैं और नई नई तरीके की चीजें आ रही हैं। बुंदेलखंड के लोगों के, श्रमिकों के, किसानों के पलायन की समस्या हो, चाहे उनके माइग्रेशन की समस्या हो, चाहे उनके जो है मुआवजे की समस्या हो, जल का संकट हो, इन सब पे शोध करने की आवश्यकता है।
आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमें प्रदान की। सर, मैं जानना चाहूँगा कि लखनऊ जैसे बड़े शहर में जो समाज का शिक्षा दी जा रही है और बुंदेलखंड जैसे मानव विकास सूचकांक में सबसे निचले पायदान पर स्थापित क्षेत्र में समाज कार्य की शिक्षा दी जा रही है, इन दोनों के बीच का जो अंतर है उसको हम कैसे दूर कर सकते हैं?
देखिए, प्रश्न आपका बहुत ही उचित है। खासकर जो महानगरों में या उपनगरों में जो समाज कार्य की शिक्षा दी जा रही है, वहां पे जो पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं वो भी उसी वर्ग से आते हैं और खासकर उन बच्चों को सामाजिक जो स्थिति है, ग्रामीण क्षेत्रों की जो स्थिति है, जनजातीय क्षेत्रों की जो स्थिति है, वो बहुत ज्यादा उससे रूबरू नहीं होते हैं। उनको वहां की सामाजिक आर्थिक स्तरीकरण के बारे में मालूम नहीं होता है। तो वहां पर तो उन बच्चों का ओरिएंटेशन की स्ट्रेटजी अलग होती है, उनके फील्ड वर्क करने की स्ट्रेटजी अलग होती है। उनको रूरल कैंप में ले जाना है, उनको कंकरेंट फील्ड वर्क में ले जाना है, उनको ब्लॉक फील्ड वर्क में ले जाना है। लेकिन जब हम बुंदेलखंड की बात करें तो बुंदेलखंड में जो बच्चे आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं ग्रामीण पृष्ठभूमि से, कस्बाई पृष्ठभूमि से बच्चे अधिकांश आते हैं। जो मैंने यहाँ का बच्चों का प्रवेश लेने का जो प्रकृति देखी है वो इसी प्रकार की है। तो यहाँ के कोर्स को स्थानीय जरूरतों के अनुरूप बनाने की जरूरत है, पहली चीज तो एक। और उनके फील्ड वर्क को स्थानीय स्तर की समस्याओं के समाधान से जोड़ करके देखना चाहिए कि वो बच्चे यहाँ के कम्युनिटी में जाएं, समुदाय में जाएं, चाहे वो नगरीय समुदाय है, चाहे वो आदिवासी समुदाय है, चाहे वो ग्रामीण समुदाय, वहां जाएं और स्थानीय स्तर की, जैसे बुंदेलखंड में जल एक बहुत बड़ी समस्या है, तो जल से संबंधित अगर हम पाठ्यक्रम में चीजों को लाएं उसके, उनके संरक्षण के लिए, उनके संभरण के लिए तो बहुत अच्छा रहेगा। जंगल के लिए हम कोई पाठ्यक्रम में कोई व्यवस्था करें कि, और यहाँ पे जो जो सूखे से निपटने की जो स्ट्रेटजी है, खासकर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मेरी एक विद्यार्थी समाज कार्य की शोधार्थिनी है, उसने बुंदेलखंड के महिलाओं की जो ड्राट के दौरान जो उनकी क्षमताएं होती हैं उस पर शोध संपादित किया। तो यहाँ पर स्थानीय, यहाँ पर विद्यार्थियों के लिए कार्य करने के लिए, फील्ड वर्क करने के लिए, शोध करने के लिए अपार संभावनाएं। लखनऊ में नगरीय क्षेत्र की संभावनाएं हैं वहां पर जो, लेकिन आपको ये बताता बताता चलूंगा मैं कि हमारा देश तो ग्रामीण क्षेत्रों का देश है, हमारे यहाँ सत्तर प्रतिशत आबादी ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है। तो लखनऊ या महानगरों में हम महानगरीय समस्याओं पे ज्यादा फोकस करते हैं और बुंदेलखंड जैसे क्षेत्र में जो स्थानीय समस्याएं हैं, जो ग्रामीण क्षेत्र की समस्याएं हैं, उन पे फोकस करने की जरूरत है और पाठ्यक्रम को उसी स्तर, उसी आधार पर संरचित करने की जरूरत है। तभी हमारा जो पाठ्यक्रम होगा वो रोजगार परक होगा, यहाँ की संस्थाओं से जुड़ेगा और यहाँ के बच्चों को रोजगार प्रदान करने में सहायक होगा।
हम लोगों की कोशिश रहती है कि स्थानीय समस्याओं को केंद्रित कर हम विद्यार्थियों को उसके अनुरूप प्रोजेक्ट दें या कॉन्करेंट या ब्लॉक कॉन्करेंट फील्ड वर्क या ब्लॉक प्लेसमेंट में हम विद्यार्थियों को ऐसी संस्थाओं में ही भेजें। सर, मेरा एक अगला प्रश्न है, जैसा कि मुझे जानकारी है कि आप जो भारत सरकार का भूमि अधिग्रहण कानून है उसके अंतर्गत जब किसानों की ज़मीनों को अधिग्रहित किया जाता है, उसमें उनके लिए जो तमाम समस्याएं पैदा होती हैं उन तमाम समितियों में आपने काम किया है। ख़ास तौर पे गंगा एक्सप्रेसवे की समिति, ओबरा थर्मल प्रोजेक्ट की समिति या लखनऊ में तमाम जो टाउनशिप बन रही हैं वहाँ जैसे कि अंसल है या S R M F township है, तो वहाँ की जो सामाजिक संघात समिति है उनमें आपने बहुत ही महत्वपूर्ण काम किया है और लोगों की जो समस्याएं हैं, लोगों के अनुतोष हैं, लोगों का ग्रीवेंस है, उसको दूर करने की कोशिश की है। तो सर, मैं जानना चाहूँगा कि ये सामाजिक संघात समिति के सदस्य के तौर पर आप ऐसे किसानों की या भूमिहीनों की समस्याओं का निस्तारण कैसे करते हैं जो कि भूमि अधिग्रहण कानून से प्रभावित होते हैं?
बहुत अच्छा प्रश्न किया है डॉक्टर नईम साहब। ये बहुत ही मुझे लगता है इस समय का उचित और अनुकूल प्रश्न है, क्योंकि विकास की जब कोई देश विकास की तरफ अग्रसर होता है और तेजी से विकास होता है तो विकास के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों पक्ष होते हैं। लेकिन अगर हमको अपनी जीडीपी बढ़ाना है, ट्रिलियन डॉलर में जाना है, तो इन सब चीजों के लिए हमको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। पहली चीज तो यह है कि किसी भी क्षेत्र में परिवहन सुविधा, आवागमन की सुविधा के कारण ही वहां पर तीव्र विकास आता है, चाहे वो बिजली हो, चाहे यातायात हो, चाहे वो संचार हो। अगर ये संसाधन वहां पे हैं तो जाहिर सी बात है कि वहां पर विकास की गति तेज होगी। और इसको हम देख भी सकते हैं, चाहे वो बुंदेलखंड के रेफरेंस में हो, चाहे पश्चिमी उत्तर प्रदेश के रेफरेंस में हो, चाहे पूर्वी उत्तर प्रदेश के रेफरेंस में। जो उत्तर प्रदेश सरकार का जो महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है गंगा एक्सप्रेसवे, वो बारह जिलों से निकल करके जाता है। इसकी जो सामाजिक समाघात समिति है, उस समिति का मैं सदस्य हूं। मुझे बहुत ही अच्छा लगा उस समिति में काम करने के पश्चात, क्योंकि भूमि अधिग्रहण अधिनियम, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में लार एक्ट कहते हैं, दो हज़ार तेरह में आया और उसमें भूमि अधिग्रहण और उचित पुनर्वासन की व्यवस्था की गई है और उसी के तहत ही किसी भी व्यक्ति की जमीन का अधिग्रहण किया जाता है। पहली चीज तो यह है कि जहां से वो प्रोजेक्ट निकलते हैं, किसी भी प्रकार के वो प्रोजेक्ट हैं, चाहे वो सर्कुलर प्रोजेक्ट हैं, चाहे वो लीनियर प्रोजेक्ट हैं। जैसे गंगा एक्सप्रेसवे जो लीनियर प्रोजेक्ट है, सर्कुलर प्रोजेक्ट नहीं है, लेकिन अगर वही जेवर एयरपोर्ट देखेंगे तो वो एक सर्कुलर प्रोजेक्ट है। तो इस प्रोजेक्ट के तहत कोशिश ये की जाती है कि लगभग 90% जमीन जो उससे प्रभावित हो रही है वो किसी ना किसी तरीके से जो भी प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करने वाला है उसको खरीद ले, परचेज कर ले, और केवल हम 10 से 15% जमीन ही हम अधिग्रहित कर सकते हैं। और उस अधिग्रहित करने के अपने कुछ नियम हैं। पहला नियम तो यह है कि जिनका अधिग्रहण, जिन लोगों का अधिग्रहण होना है उनका एक सर्वे कराया जाए, उनकी ओपिनियन जानी जाए, उनकी प्रॉपर्टी की वैल्यू जानी जाए। लार एक्ट में व्यवस्था की गई है कि एग्रीकल्चर लैंड अगर एक्विजिशन में जाएगी तो उसका उनको चार गुना मुआवजा दिया जाता है। इसी तरीके से जो पेड़ आते हैं उसका मुआवजा अलग है, जो बिल्डिंग आती है उसका मुआवजा अलग है, और उसका प्रॉपर जो आपकी बोरवेल आएगी, कोई भी चीज आएगी, उसका प्रॉपर असेसमेंट होता है, सरकार उसका उचित मुआवजा देती है। गंगा एक्सप्रेसवे में हर व्यक्ति को पूरा पूरा मुआवजा मिला हुआ है, इसीलिए सरकार इतनी तेजी से काम कर पा रही है। उसके पश्चात उसमें यह होता है कि जब हम लोग क्या करते हैं कि उस रिपोर्ट, जो सर्वे रिपोर्ट आती है, उसका आकलन करते हैं, मूल्यांकन करते हैं, और उसके बाद हम लोग फील्ड में डायरेक्टली जाते हैं किसानों के पास। हम उनसे ये जानना चाहते हैं कि आप अपने, आपने सरकार को अपनी जमीन क्यों नहीं दी और क्या शर्तें हैं, किन आधार पर आप इस जमीन को दे सकते हैं। तो कई जगह पर कई कई समस्याएं आती हैं, जैसे बहुत सारे लोगों के यहाँ जैसे आपका वरासत का प्रकरण होता है, बहुत सारे लोगों के यहाँ सक्सेशन का प्रकरण होता है, बहुत सारे लोगों के कुछ डॉक्यूमेंट्स में मिस्टेक्स होती हैं, और बहुत सारे लोग निगोशिएशन की स्थिति में होते हैं, नौकरी चाहिए, ये चाहिए। लेकिन लार एक्ट में किसी भी लोगों को नौकरी देने की बात नहीं की गई है।
हम लोग ये कोशिश करते हैं कि दूसरी तरीके से कि अपनी रिकमेंडेशन में इस चीज को हम लोग इंश्योर करना चाहते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को ज्यादा से ज्यादा फायदा हो, उनके स्किल डेवलपमेंट पे फायदा हो, उनके लिए स्कूल खोला जाए, उनके लिए स्वास्थ्य की सुविधाएं दी जाए, और साथ ही साथ जो एग्जीक्यूटिंग एजेंसी है जो उस रोड को बना रही है, जैसे एल एन टी कहीं बना रही है, कहीं पे एस सी सी बना रही है, कहीं पे एन सी सी बना रही है, तो उसकी एक रिकमेंडेशन ये होती है कि जो स्थानीय स्तर के लोग हैं उसमें उनको रोजगार प्रदान किया जाए। तो इस तरीके से हमने देखा है कि अधिकांश प्रकरण जो हैं वो, अ, उनका समाधान हो जाता है और लोग फिर बाद में अपनी जमीनों को दे देते हैं। और अगर मान लिया इनके एक दो परसेंट लोग नहीं देते हैं तो उस जमीन का सरकार अधिग्रहण कर लेती है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स में राइट टू प्रॉपर्टी आपका फंडामेंटल राइट नहीं है। दस लोगों के कारण कोई प्रोजेक्ट रुकेगा नहीं, फिर लोग कोर्ट में जा सकते हैं या आप जाकर के जो आपका भूमि अर्जन अधिकारी है वहां पर आप वाद दाखिल कर सकते हैं और आपका जो क-, पैसा होता है, जो कंपनसेशन होता है, वो मजिस्ट्रेट के, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के खाते में जमा हो जाता है। तो सरकार ने बहुत ही पारदर्शीपूर्ण एक नीति बनाई है उत्तर प्रदेश सरकार ने, जिसके माध्यम से आप देखेंगे कि अन्य प्रदेशों की तुलना में हमारे यहाँ के जो प्रोजेक्ट्स हैं, चाहे वो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे हो, चाहे पूर्वांचल एक्सप्रेसवे हो और चाहे वो गंगा एक्सप्रेसवे हो, अपने टाइम लिमिट में ही कंप्लीट हो रहे हैं।
इसमें सर सामाजिक कार्यकर्ता की भूमिका क्या हो सकती है?
देखिए, इसमें तो समाज कार्य की अपार संभावनाएं हैं, क्योंकि जिन क्षेत्रों से एक्सप्रेसवे निकल रहा है, खासकर गंगा एक्सप्रेसवे की बात मैं करूं, वो उत्तर प्रदेश का काफी रिमोट एरिया है और वो लोग बहुत खुश हैं कि हमारे, हमारे इलाके से ये रोड जाएगी, जिसकी वजह से उनको अपनी, अपनी प्रोडक्शन, खासकर उनको मंडियों तक अपने सामान, खासकर जैसे संभल की बात करें, मुरादाबाद की बात करें, इधर शाहजहांपुर की बात करें, कन्नौज की बात करें, वहाँ आलू बहुत होता है।
जी सर।
तो वो कह रहे थे अब हम बहुत आसानी से ये आलू अपना पूर्वी उत्तर प्रदेश के थ्रू हम लेकर के बंगाल तक जा सकते हैं और सात आठ घंटों में ये चीजें हम अपना पहुंचा सकते हैं। तो एक तो उनके आवागमन के वजह से उनके जो कृषि उपज के दाम हैं वो बढ़ जाते हैं और बहुत सारे लोग उस पैसों का क्या कर रहे हैं, किस प्रकार को इसको यूटिलाइज कर रहे हैं, ये देखना एक सामाजिक कार्यकर्ता के लिए बहुत आसान है। ये बहुत बड़ा शोध का एक विषय है। ये समाज कार्य शोध के क्षेत्र में बहुत ही उभरता हुआ विषय होगा कि जो ये लोग पुनर्वासित हो रहे हैं, जिन लोगों को ये मुआवजा मिला है, उनके ऊपर इसका क्या असर पड़ा है, उनके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ा है, इसको हम बहुत आसानी से देख सकते हैं। और फिर समाज कार्यकर्ता के रूप में उनकी स्किल डेवलपमेंट करके, खासकर उनके बच्चों की शिक्षा पे उस पैसे का सकारात्मक प्रभाव भी देखा जा सकता है।
सर, जैसा कि आपका विश्वविद्यालय एशिया का एकमात्र ऐसा विश्वविद्यालय है जो दिव्यांगजन सशक्तिकरण, दिव्यांगजन शिक्षा, दिव्यांगजन के पुनर्वास के लिए कार्य कर रहा है, और जहाँ तक मेरी जानकारी है ये पूर्ण रूप से विद्यार्थियों के लिए निःशुल्क भी है। तो सर, दिव्यांगजन सशक्तिकरण और उनके पुनर्वास में समाज कार्य की क्या भूमिका आप समझते हैं?
देखिए, मैं नईम जी, जो आपने विषय मुझसे चर्चा की है उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा कि डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय एकमात्र ऐसा विश्वविद्यालय है जो समावेशी शिक्षा पे कार्य करता है और हमारे यहाँ दिव्यांग बच्चों के लिए ग्रेजुएशन से लेकर के पीएचडी तक की डिग्री निःशुल्क प्रदान की जा रही है। साथ ही साथ ना कि निःशुल्क फीस उनकी माफ है, बल्कि उनके हॉस्टल में रहने और खाने की व्यवस्था भी निःशुल्क है। हमारे यहाँ से कई पीएचडी शोधार्थी जिन्होंने शोध कंप्लीट किया है और वो दृष्टि दिव्यांग हैं, या तो आंशिक हैं या तो पूर्णतः दृष्टि दिव्यांग हैं, वो लोग जामिया मिलिया जैसे उच्च संस्थानों में कार्य कर रहे हैं। दिल्ली सरकार के तमाम स्कूलों में वो कार्यरत हैं। तो मैं बुंदेलखंड के लोगों से कहना चाहूंगा, खासकर बुंदेलखंड के विद्यार्थियों से कहना चाहूंगा कि अगर उनके आसपास के क्षेत्र में कोई भी दिव्यांग बच्चा है और वो पढ़ना चाहता है, उच्च शिक्षा ग्रहण करना चाहता है, तो उसको डॉक्टर शकुंतला मिश्रा राष्ट्रीय पुनर्वास विश्वविद्यालय में आवेदन करने के लिए प्रेरित करिए। साथ ही साथ मेरे यहाँ एक आर्टिफिशियल लिम्ब सेंटर चलता है, जिसका कार्य है कि प्रदेश ही नहीं, प्रदेश से बाहर आए जो दिव्यांग व्यक्ति हैं, जिनको लिम्स लगते हैं, उनको निःशुल्क व्यवस्था उसी दिन प्रदान की जाती है। तो इसके साथ साथ कृत्रिम अंगों का वितरण भी हमारे यहाँ होता है। अब वो चाहे आर्टिफिशियल लिम्ब सेंटर में जो लोग आर्टिफिशियल लिम्स पहन रहे हैं, यूज कर रहे हैं, उसमें समाज कार्य के जो बच्चे हैं उनको हम प्लेस करते हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं कि आर्टिफिशियल लिम्ब पहनने के पहले उनका पारिवारिक जीवन कैसा था, उनकी मोबिलिटी कैसी थी, और अब जब उसको नहीं पहन रहे थे तब कैसा था। तो इसके बीच में एक हम स्टडी कर सकते हैं, खासकर स्कूल सोशल वर्क के माध्यम से विजुअली इंपेयर्ड बच्चों के साथ, एचआई बच्चों के साथ हम सोशल वर्क इंटरवेंशन कर सकते हैं। उसके साथ साथ हमारे यहाँ एक समेकित विद्यालय भी चलता है, वहां पर भी हम बच्चों को भेजते हैं, वहां पर जाकर के हम इंटरवेंशन कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ दिव्यांगता के क्षेत्र में अल्टीमेटली जो शकुंतला मिश्रा विश्वविद्यालय का जो मैंडेट है वो बच्चे का सर्वांगीण विकास और उसका सर्वांगीण पुनर्वास, केवल सामाजिक स्तर पर ही पुनर्वास नहीं है कि जो उनके साथ एक्सक्लूजन को उनका एक्सक्लूजन को समाप्त करते हुए इंक्लूजन ही नहीं कर देना है, उनको एक सशक्त नागरिक के रूप में समाज में स्थापित करना है। इस प्रकार से अगर देखा जाए तो समाज कार्य की अपार संभावनाएं हैं दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण में, चाहे उनके अवसरों की समानता है, चाहे उनके अधिकारों की वकालत है, चाहे उनके बीच जागरूकता है या समाज में जागरूकता है या उनके पारिवारिक स्तर की समस्याओं के निदान की बात है, इन सारे क्षेत्रों में समाज का हस्तक्षेप कर सकता है।
आप विगत एक दशक से बुंदेलखंड विश्वविद्यालय के समाज कार्य विभाग से जुड़े हुए हैं। मैं चाहता हूं कि आप हमारे विद्यार्थियों को, हमारे शोधार्थियों को कोई संदेश देने की कृपा करें सर।
मैं चाहूँगा कि जो हमारे बीए सोशल वर्क के बच्चे हैं और जो एमएसडब्ल्यू के जो बच्चे हैं, मैं उनको संदेश यही देना चाहूँगा कि समाज कार्य एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आर्थिक सशक्तिकरण के साथ-साथ मानवता जुड़ी हुई। और अगर हम एक देश के सच्चे नागरिक हैं तो मेरा यह मानना है कि समाज कार्य के पाठ्यक्रम को सभी अनुशासन के क्षेत्रों में, खासकर अनुशासन का मतलब है कि एकेडमिक डिसिप्लिन के क्षेत्रों में अनिवार्य कर देना चाहिए, ताकि लोगों को यह पता चल सके कि हमारे भारत देश की एक सांस्कृतिक विरासत रही है और उसमें समाज कार्य उसका एक हिस्सा रहा है। तो हमारी जो लोगों की सहायता करने का जो तरीका है वो पुराना तो है, लेकिन उसके साथ साथ एक शब्द जुड़ा है और वो है वैज्ञानिक। तो हम किसी की सहायता वैज्ञानिक दृष्टिकोण से, लेकिन उसके साथ साथ एक और शब्द जुड़ता है, that is मानवीय संबंध। तो मानवीय संबंधों को ध्यान में रखते हुए हम लोगों की सहायता करते हैं। तो मेरे बीए के विद्यार्थियों से मेरी अपील है कि अगर उन्होंने बीए में समाज कार्य को सही ढंग से पढ़ा है तो उनको एमएसडब्ल्यू जरूर करना चाहिए। एमएसडब्ल्यू अवश्य रूप से उसमें एडमिशन लेना चाहिए, क्योंकि जहां पर एक तरफ कारपोरेट सेक्टर, आईटी सेक्टर के तरीके से उच्च उच्च आपको पैकेजेस हैं, उसके साथ साथ आपको यह भी मौका मिलता है कि आप समाज के लिए, लोगों के लिए, हाशिए पे लोगों के लिए कुछ कर सकते हैं। और क्योंकि आप देखते होंगे कि आईटी सेक्टर में, कारपोरेट सेक्टर में लोग 20 साल कार्य करने के बाद अपने गांव में लौट के आते हैं और कहते हैं मुझे लोगों के लिए कुछ करना है। तो संतुष्टि तो इसी प्रोफेशन में है जब आप अपने जीविकोपार्जन के साथ साथ लोगों के एक सुखद परिवार के लिए काम करेंगे तो वो आपके लिए, आपके समाज के लिए, आपके राज्य के लिए, आपके राष्ट्र के लिए उचित होगा। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
आज हमने समाज कार्य शिक्षा के क्षेत्र के नई पीढ़ी के अग्रणी शिक्षक Dr. Rupesh Kumar Singh ji से बात की। आपने हमें अपने अमूल अनुभवों से परिचित कराया। हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं सर। मैं बुंदेलखंड विश्वविद्यालय की ओर से, समाज कार्य विभाग की ओर से आपका और अपने मीडिया लैब के साथी भाई गोविंद जी का दिल से आभार व्यक्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।